हाय, हेलो, अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह, अम्मी अब्बा की दुआ से, अल्लाह के फजल से मैं बहुत खुश हूँ। आप भी खुश रहना, आबाद रहना। आप लोग सब मिल के इतना सारा प्यार दिया कि मेरे 500 सब्सक्राइबर पूरे हो गए फ्रेंड्स। आप लोगों को बहुत बहुत शुक्रिया। ऐसे ही आप लोग मेरे साथ बने रहना, अच्छे अच्छे कमेंट्स करते रहना, मेरे वीडियोस ना फुल वॉच करते रहना, मुझे वॉच टाइम भी आ जाए। आप लोग का सपोर्ट बहुत ज़रूरी है मेरे लिए friends. Thank you so much. Dinner prepare कर रही थी मैं आज। मैं ना आपको कैप्सिकम का सिंपल और टेस्टी जल्दी जल्दी बन जाने वाला सब्जी को शेयर करूँगी आपसे। उसके लिए मैं शिमला मिर्ची को ना पहले से ही काट के रख ली थी, दो शिमला मिर्ची काट के रख ली थी, इसलिए ना दो प्याज भी काट रही हूँ क्योंकि अंडा बना अंडे के साथ बनाऊँगी ना, इसलिए बराबर क्वांटिटी में ले लिया। देखना प्याज छोटे छोटे पीसों में काट रही हूँ। कढ़ाई भी गर्म हो गया है, इसमें ना अभी तेल डाल दूँगी, जितना तेल मुझे ज़रूरी है उतना तेल डाल दूँगी। कैप्सिकम की सब्ज़ी उतना ज़्यादा हमारे घर में नहीं खाया जाता, कभी-कभी बना लेते हैं, इसलिए उतना जल्दी ना बच्चे पसंद भी नहीं करते। मैं अभी अंडे के साथ बनाऊंगी तो बच्चे खाते बोल के अंडे के साथ बना रही थी मैं। देखिएगा कैप्सिकम को भी काट के रख ली थी मैं, दो कैप्सिकम था ये, छोटे छोटे पीसों में काट लिया। और प्याज भी ना तेल गरम हो गया डाल दूँगी। प्याज डाल के अच्छा सा भून लूँगी। थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा ना हल्दी पाउडर डाल के अच्छा सा भूनूंगी, क्योंकि नमक डालने पर जल्दी प्याज गल जाता है ना, इसलिए। और ना प्याज में थोड़ा सा सुनहरी कलर आने के बाद कैप्सिकम को उठा के डाल देंगे इसमें, ताकि हमारा सब्जी यम्मी यम्मी बने। देखना मैं कैसे फ्राई कर रही हूँ, ऐसे ही लगातार फ्राई करते जा रही थी। प्याज का कलर चेंज होने के बाद मैंने इसमें कैप्सिकम उठा के डाल दिया। देखिएगा प्याज का कलर चेंज हो गया ना, दिखाई दे रहा है ना आप लोगों को, इस टाइम डाल रही थी मैं। और कैप्सिकम डालने के बाद ना अच्छा सा मिक्स कर लिया और इसके ऊपर ना ढक्कन डाल के रख दी थी मैं, ताकि कैप्सिकम नरम हो जाए जल्दी। और दूसरे काम कर रही थी मैं, सिम में रख दी थी चूल्हा, सिम में क्या है मीडियम आंच पे रख दी थी। देखना शिमला मिर्च का कलर ही चेंज हो गया, येलोपन आ गया, ग्रीन कलर ख़त्म हो गया इसका। मैं इसमें ना तीन टमाटर का इस्तेमाल करने के लिए तीन टमाटर ली थी। देखिएगा एक टमाटर ख़राब निकल गया। बाहर से देखने में कितना अच्छा लग रहा था, कितना अच्छा कलर था उसका, अंदर काटने से ना ख़राब निकल गया, वो स्मेल आ रहा था तो मैं फेंक दिया उसको।
देखिएगा, दो टमाटर ही है, लेकिन बड़े टमाटर है ना, कोई बात नहीं, चलेगा। छोटे छोटे पीसों में काट लूँगी मैं। और फ्रेंड्स, आप लोग पूछ रहे थे कि दीदी आप कहाँ से बोल के, बहुत सारे मैसेजेस आते हैं कि आप कहाँ से है बोल के। मैं साउथ इंडियन हूँ, आंध्र प्रदेश से हूँ। नमक टेस्ट करके देखी थी तो फीका था, इसलिए थोड़ा सा नमक और मिक्स कर रही हूँ मैं इसमें। अब इसको अच्छा सा भून लूँगी। अभी अच्छा सा फ्राई नहीं हुआ है, आपको दिख रहा है ना। किचन में बहुत गर्मी हो रहा था, ज़्यादा टाइम किचन में रह नहीं जा रहा था, इसलिए मैं ना बड़ा आँच पे रख के आके सब्ज़ी के पास खड़ गई। लगातार स्पून से मिक्स कर रही थी, लगा नीचे चिपकने नहीं दे रही थी। वैसे भी सब्ज़ी चिपक नहीं रहा था क्योंकि इसमें तेल है ना। देखिए ना धीरे धीरे ये ना अच्छा सा भूनने स्टार्ट हो गया। दिख रहा है ना आपको, इसका कलर चेंज हो रहा है। और थोड़े देर इसको अच्छा सा भूनने दूँगी मैं, तब तक अंडे ला के रख ली थी ना, कटोरी भी ला के रख ली थी। आप लोगों को तो पता है ना, मैं अंडे एक एक करके फोड़ के डालती हूँ, डायरेक्ट उठा के अंडे को सब्जी में नहीं डालती हूँ। देखना कितना अच्छा सा फ्राई हो गया। जब तक शिमला मिर्च प्याज ऐसा फ्राई नहीं हो जाता तब तक आप ना टमाटोज़ को मत डालना। ना अच्छा फ्राई होने के बाद डालोगे ना तभी आपकी सब्जी ना अच्छी यम्मी यम्मी बनती है। अब टमाटोज़ को भी हम लोग ना उतना ही नरम होने देंगे, ढक्कन डाल के ढाप दिया मैं, टमाटोज़ को भी ना उतना ही नरम होने देंगे। देखिएगा कितना अच्छा नरम हो गए टमाटोज़, कितना gravy gravy yummy yummy gravy लग रहा है ना। अच्छा सा फ्राई हो गया ना। अभी इसमें ना लाल मिर्ची पाउडर डाल देंगे। ये सब्जी को ना स्टेज में आके दो टाइप से बना सकते हैं। आप आधा ग्लास पानी डाल के बॉईल होने के बाद भी अंडा छोड़ सकते हो। मैं वैसे नहीं बना रही हूँ, मैं सेम टू सेम जैसा प्याज का अंडा भुजिया बनाते हैं ना, कुछ लोग बुचकी बोलते हैं, अंडा बुचकी, ऐसे ही बना रही हूँ। देखना ऊपर से अंडे फोड़ के डाल दिया, अब इसके ऊपर से मैं ढक्कन लगा दूँगी। दो मिनट में अंडा पक जाएगा। उसके बाद ना हल्के हाथों से अच्छा सा मिक्स कर लेंगे इसको। देखिएगा मैं ढक के पकाई थी ना, इसलिए ऐसा लग रहा है ये। इसको वापस पलटा रही हूँ मैं, क्योंकि पलटाने से ना दूसरा साइड भी पक जाता है। मैं ना ये अंडा बुचकी को ना बिल्कुल छोटे छोटे पीसों में नहीं करूँगी, थोड़ा सा बड़े पीसों में ही रखूँगी अंडा को। देखना फाइनली लुक कैसा लगता है कर्री का।
देखिएगा नमक चेक करके देख रही थी मैं, नमक परफेक्ट है इसमें। आलमोस्ट सब्ज़ी डन हो गया। अच्छा सा दो मिनट और भून लूँगी मैं इसको। देखना अब नीचे से अंडा ना चिपक रहा है इसका। माशाल्लाह बहुत टेस्टी सब्ज़ी बना था यार। आप लोग ज़रूर बनाना, कितना आसान है ना इसमें ना रोटी के साथ, चावल के साथ। आप किसी के भी साथ खाओगे ना, यम्मी यम्मी लगेगा ये। आप लोग ज़रूर बनाना, खाना, मुझे फीडबैक देना कि आपको कैसा लगा, क्योंकि सिंपल एंड बेस्ट सब्ज़ी है। अब मैं बच्चों को दे दूँगी खाना, आप लोग मुझे है ना कमेंट करके बताना। ये नेक्स्ट डे मॉर्निंग है, बच्चा जा रहा है मेरा। और फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना आप लोग। इंशाअल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में फिर से मिलूँगी, तब तक अल्लाह हाफिज़ फ्रेंड्स।